नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ वृश्चिक राशि के जातकों के लिए october 2020 का राशिफल। मेरा ये जो राशिफल है वो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। आप जो लगन से फलित देखना चाहते हैं उनको मैं स्पष्ट कर दूं कि ये लगन से गोचर नहीं बता रही, ये गोचर मैं चंद्र राशि से बता रही हूँ। और चंद्र राशि का निर्धारण करते हैं जहाँ चंद्रमा बैठा होता है। जैसे देखिए ये है ये है चंद्र वृश्चिक राशि कि यहाँ पे जब चंद्रमा बैठा है वहाँ पर आठ नंबर का अंक लिखा हुआ है। इसी प्रकार अगर आपकी जन्म कुंडली में भी जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर आठ नंबर का अंक लिखा है तो ये कंफर्म होता है कि आपकी वृश्चिक राशि है। और क्योंकि ये वीडियो वृश्चिक राशि पर आधारित है और चंद्रमा पर आधारित है, इसलिए आप इस वीडियो को देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अक्टूबर के माह में गोचर क्या रहेगा। गोचर में बात करें तो अक्टूबर के माह में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन ये आएगा कि आपकी वृश्चिक राशि में केतु महाराज विद्यमान हो गए। देवगुरु बृहस्पति मार्गी अवस्था में धनु राशि में आपके धनभाव पर विराजमान है। शनि महाराज मकर राशि में आपके तृतीय भाव में विराजमान है। माह का जब आरंभ होगा तो मंगल मेष राशि के आपके छठे भाव में होंगे और आठ नौ अक्टूबर के बाद मंगल वक्री अवस्था में आपके पंचम भाव में चले जाएंगे वापस मीन राशि में। सप्तम महाराज में राहु महाराज विद्यमान है अपनी उच्च राशि में और सिंह राशि में विद्यमान है दशम भाव में शुक्र। माह के जब आरंभ होगा तो सूर्य जो है वो कन्या राशि में होंगे और तेईस अक्टूबर के बाद शुक्र भी जो है कन्या राशि में आपके एकादश में चले जाएंगे और सत्रह अक्टूबर के बाद सूर्य तुला राशि में चले जाएंगे, जहां उनकी बुध के संग युति हो जाएगी। तुला राशि में बुध हैं और अपनी वक्री अवस्था में है। इस समय दो ग्रह वक्री चल रहे हैं, मंगल भी वक्री चल रहे हैं और बुध भी चक्री वक्री चल रहे हैं। तो ये तो है ग्रह गोचर वृश्चिक राशि के जातकों के लिए। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अक्टूबर के का महीना कैसा जाएगा, इस पे बात करने से पहले हम बात करें कि सितंबर के माह का क्या रिजल्ट वृश्चिक राशि के जातकों को मिलने वाला है, क्योंकि सितंबर का महीना बहुत अधिक महत्वपूर्ण था। बारह सितंबर को देवगुरु बृहस्पति मार्गी हो गए, जो कि मई दो हज़ार बीस से वक्री चल रहे थे। और इसके साथ ही उनतीस सितंबर को शनि महाराज मार्गी हो गए, जो कि मई दो हज़ार बीस से वक्री चल रहे थे। गुरु व शनि के मार्गी होने का प्रभाव वृश्चिक राशि के जातकों को शुभ मिलेगा, क्योंकि गुरु आपके धनेश हैं और पंचमेश हैं। धनेश और पंचमेश के वक्री होने से आपको नेगेटिविटी मिल रही थी, वो नेगेटिविटी खत्म होगी। धन से जुड़े मामलों में आपको पॉजिटिविटी मिलेगी। धन की जो आपको कमी महसूस हो रही थी वो सही होगी। कुटुंब से जुड़े मामलों में लिए आपके शुभ रहेगा। आपकी जॉब के लिए गुरु का मार्गी होना आपके लिए शुभ रहेगा। इस प्रकार अक्टूबर का जो महीना है वो आपके लिए शुभता से भरा हुआ है। इसी प्रकार शनि महाराज जब वक्री थे तो वो कुटुंब भाव से नेगेटिविटी दे रहे थे। कुटुंब से जुड़े मामलों में, धन संपत्ति से जुड़े मामलों में नेगेटिविटी थी, लेकिन अब शनि महाराज मार्गी हो गए हैं, अब वो तीसरे भाव का ही फल देंगे। और वृश्चिक राशि के लिए कितनी पॉजिटिव बात है कि देवगुरु बृहस्पति जो कि दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का फल देते हैं, वो दूसरे भाव में विद्यमान है। और शनि महाराज जो कि तीन, छः, ग्यारह का फल देते हैं, वो तीसरे भाव में विद्यमान है। तो दोनों ही ग्रह पॉजिटिव है। अब मैं आपसे एक बात कहूँ कि तो मेरे, मुझे कई बार दर्शक कमेंट करते हैं कमेंट बॉक्स में कि मैडम हमारी भी वृश्चिक राशि है, पर हमें वो रिजल्ट नहीं मिल रहे जैसी प्रिडिक्शन आप लोग बता रहे हैं। उसका रीजन मैं बताऊँ, होता क्या है कि आपको ये जो गोचर का फल है, जैसे मैंने बताया कि देवगुरु बृहस्पति दूसरे भाव में चल रहे हैं और शनि महाराज तीसरे भाव में चल रहे हैं। अब ये इस गोचर का आपको रिजल्ट कितना मिलेगा ये निर्भर करता है कि आपकी कुंडली की पोजीशन क्या है, आपकी जो जन्म कुंडली है उस समय इस समय दशाएं कौन सी चल रही हैं। अगर आपकी दशा अनुकूल नहीं है तो उस गोचर का आपको पूरा लाभ नहीं मिलेगा। और आपकी दशाएं बिल्कुल अनुकूल हैं कि आपकी लग्नेश मंगल की दशा है, दशमेश सूर्य की, लाभेश बुध की, धनेश और पंचमेश गुरु की दशा है, तो ऐसी स्थिति में आपको उस गोचर का बहुत अच्छा शुभ लाभ मिलेगा। लेकिन अगर दशाएं नेगेटिव हैं, आपकी दशाएं बिल्कुल नेगेटिव चल रही हैं, ऐसे ग्रहों की दशाएं चल रही हैं जो छठे आठवें बारहवें में बैठे हैं, तो इस गोचर का आपको उतना रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो आपको लगेगा कि सब तो कह रहे हैं वृश्चिक राशि के अच्छे दिन आ गए, पर हमारे तो ऐसा कुछ हो नहीं रहा। इसके अलावा एक बात और है, ये ग्रह जब चलते हैं तो उसके बाद देखने की जरूरत है कि जन्म कुंडली में किस स्थान पर चल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपकी जन्म कुंडली में आपकी वृश्चिक राशि है और आपकी जन्म कुंडली में मकर राशि में सूर्य लिखा हुआ है, मकर राशि में सूर्य है और अब इस समय गोचर में मकर राशि में शनि आ गया, तो शनि और सूर्य में लड़ाई है। अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य मकर राशि में है तो यह समय आपके लिए काफी नेगेटिव जाएगा, क्योंकि सूर्य क्या है, पिता है और शनि पुत्र है, तो पिता पुत्र में लड़ाई है, तो आपके लिए कई तरह की टेंशन, एंग्जाइटी कर्म को लेके देगा, क्योंकि सूर्य आपकी कुंडली का दशमेश है। दशमेश पे जब शनि का प्रभाव होगा, दो शत्रु ग्रह आपस में प्रभाव करेंगे, तो दशम से काम के जुड़े मामलों में आपको परेशानी आएगी। इसलिए जॉब में इसलिए अंतर फर्क पड़ जाता है गोचर का, कि आपको लगता है कि सब कह रहे हैं गोचर अच्छा है लेकिन हमें रिजल्ट नहीं मिल रहे। इसलिए अगर आपको ऐसा लगता है कि अच्छा गोचर होने के बाद भी भी आपको रिजल्ट नहीं मिल रहे, तो जरूरी है कि आप अपनी कुंडली किसी जोशी को दिखाएं जिससे पता लगे रिजल्ट आपको क्यों नहीं मिल रहे। इसी प्रकार अगर यहाँ पर केतु बैठा हो और उस पर शनि आ जाए, आपकी जन्म कुंडली में मकर राशि में केतु बैठा हो और शनि आ जाए, तो वो आजीविका के लिए खराब है। इस प्रकार यहाँ पे धनु राशि में आपका केतु हो या कोई ऐसा ग्रह हो, उस पर गुरु का गोचर हो, वो भी आपकी आजीविका के लिए खराब है। इसलिए हमें देखना जरूरी होता है कि हमारी जन्म कुंडली में ओरिजिनल क्या स्थिति है, उसके बाद ही हमें गोचर का फल मिलता है। इसलिए कई लोगों की जिज्ञासा होती है कि हम भी हमारी वृश्चिक राशि है, हमें फल क्यों नहीं मिल रहा, उसका रीजन मैंने आपको बताया। इसके साथ ही वृश्चिक राशि के लिए एक पॉजिटिविटी बात यह है कि राहु केतु, राहु जो उनके अष्टम में चल रहे थे, राहु उनके अष्टम में हट गए। अब अक्टूबर माह में राहु उनके अष्टम में नहीं है, तेईस सितंबर को हट गए और उनका धन भाव भी राहु केतु के अक्षय हट गया, तो धन के लिए पॉजिटिविटी और उनके काम में बाधाएं कम और शत्रु उनको ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। तो ये पॉजिटिविटी है वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अक्टूबर के माह में। अब अक्टूबर के माह में उनके लिए पॉजिटिविटी है कि देवगुरु बृहस्पति की दशम भाव पर दृष्टि है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी काम के लिए बढ़िया समय है। शनि महाराज तीसरे भाव में बैठ के आपको जॉब दिला सकते हैं। अब उनकी बात करते हैं कि जो जॉब बदलने का विचार बना रहे हैं, जो जॉब बदलने का विचार बना रहे हैं, मैं उनसे कहूँगी कि और उन्हें जॉब बदलनी है तो वो 16 अक्टूबर तक जॉब बदलनी, क्योंकि 16 अक्टूबर तक जो है सूर्य देवता जो आपके दशमेश है वो एकादश भाव में है, तो 16 अक्टूबर तक जॉब बदल सकते हैं। 16 अक्टूबर के बाद जॉब ना बदलें, क्योंकि 16 अक्टूबर के बाद क्या होगा कि जो आपके दशमेश सूर्य हैं वो अपनी नीच राशि तुला में चले जाएंगे, वो द्वादश भाव में चले जाएंगे और नीच राशि में चले जाएंगे। वो समय मैं आपकी जॉब बदलने के लिए उपयुक्त नहीं मानती, इसलिए आप उस समय जॉब बदलने का जोखिम ना लें। और ये 17 अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर तक के समय में अपने कार्यस्थल पर थोड़ी सावधानी रखें, क्योंकि जब दशमेश नीच का होता है तो कार्यस्थल पर कोई ऐसा आदमी हमारे संग नीचता कर जाता है, कोई हमसे पुरानी दुश्मनी निकाल लेता है या हमारे संग कोई ऐसा छल कपड़े करता है, कोई हमें धोखा दे सकता है, संबंधों में धोखा दे सकता है, ऑफिस में आप किसी पे विश्वास करें और वो आपको धोखा दे दे। इन सभी नीचतापूर्ण बातों से आप प्रकार की गलतफहमी और विवाद से आप 17 अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर तक बच के चलें। ये मैंने आपको बताया। इसमें मैंने स्टार्टिंग में लिखा है कि इस माह में आपको काम में बाधा का अनुभव होगा, थोड़ी सी बाधा आएगी। वो बाधा आपको इसलिए आएगी कि आपका जो माह का आरंभ होगा उसमें जो आपका द्वादश शुक्र है वो दशम भाव में विराजमान है। द्वादश शुक्र का दशम भाव में विराजमान ये होना है कि द्वादश भाव जो हमारा त्रिक भाव है, छठा, आठवां, बारहवां बुरे स्थान होते हैं। बुरे स्थान का स्वामी जब दशम भाव में आया है तो आपको इस भाव के फल थोड़े से नेगेटिव देगा। तो हो सकता है आपके मन में शुरू से नेगेटिविटी हो, अगर इस तरह की नेगेटिविटी माह के आरंभ में आपको मिलने लगे और अक्टूबर माह में आपको लगने लगे कि कहीं ना कहीं गड़बड़ है, तो मैं आपसे कहूंगी कि जॉब बदलने का विचार बना रहे हैं तो आप 16 अक्टूबर तक आपके पास ऑप्शन है जॉब बदलने का, तो उसका अवेल करिए। 17 अक्टूबर से जॉब बदलने के बारे में मत सोचिए, 17 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक काम को लेकर थोड़ी सी सावधानी बरतिए। अब हम बात करें व्यापारी वर्ग के लिए, तो व्यापारी वर्ग ऐसा जिनका शुक्र से जुड़ा काम है, जिनका फैशन डिजाइनिंग का काम है, बुटीक का काम है, कपड़ों का काम है, कारों का काम है, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का काम है, कंप्यूटर्स वगैरह का काम है, ऐसा काम जिसमें महिलाओं से जुड़ी चीज़ें बेची जाती हैं, उनके लिए समय बहुत अच्छा है, क्योंकि शुक्र जो है महिलाओं को रिप्रेजेंट करता है, तो ऐसी चीज़ों से उनको व्यापार में बहुत अधिक लाभ हो सकता है। 16 अक्टूबर तक आपके पास व्यापार में निवेश करने के लिए बहुत अच्छा समय है, लेकिन 17 अक्टूबर के बाद व्यापार से जुड़े कामों में थोड़ी सी सावधानी रखिए। ये पॉजिटिविटी है। अगर हम धन की बात करें तो धनेश गुरु आप, धनेश और पंचमेश गुरु आपके मार्गी हो गए हैं, वो आपके लिए धन के लिए शुभ हैं। साथ ही आप देखिए आपके लाभेश बुध जो है वक्री हैं। लाभेश बुध वक्री होकर द्वादश भाव में है। अब द्वादश भाव में जब वक्री हुए हैं तो पिछली राशि का फल देंगे तो आपका लाभेश स्वराशि का हो गया। तो बहुत अच्छी पॉजिटिविटी आ गई कि धनेश भी अपनी स्वराशि का है और लाभेश भी स्वराशि का है। तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए जैसे कोई जॉब बदलने की कोशिश कर रहा था वो तो हो सकता है उसको ज़्यादा पैसे की जॉब मिल जाए, यानी व्यापारी वर्ग को भी अपना निवेश करने के लिए कई तरह के मौके मिलेंगे, कई तरह की अपॉर्चुनिटी मिलेंगी। तो वृश्चिक राशि के लिए काफ़ी अच्छा पॉजिटिव समय आ गया है। इस माह राहु महाराज आपके सप्तम भाव में विचरण करेंगे तो अचानक ही आपकी किसी प्रकार की यात्रा हो सकती है, वो काम से जुड़ी भी हो सकती है, क्योंकि सप्तम भाव से व्यापार का ही विचार करते हैं।
कुटुंब से जुड़े मामलों में क्योंकि वक्री शनि हट चुके हैं, बहुत अधिक आपको फायदा होगा। कुटुंब में अगर कोई गलतफहमी और विवाद था वो सब टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी। लेकिन दाम्पत्य जीवन के लिए थोड़ी सी टेंशन है क्योंकि राहु और केतु तेईस सितंबर से आपके लगन पे और सप्तम भाव में आ गए हैं। दाम्पत्य सुख में थोड़ी सी बाधा डालेंगे क्योंकि मैंने बता रखा है राहु केतु जिस भाव में आते हैं उस भाव में टेंशन देते हैं और राहु जो है वो गलतफहमी पैदा करता है। और इस माह तो तेईस अक्टूबर के बाद आपके सप्तम में शुक्र भी अपनी नीच राशि में जा रहे हैं, तो इस कारण विशेषकर तेईस अक्टूबर के बाद अपने वैवाहिक जीवन को लेकर बहुत अधिक सावधानी रखें क्योंकि शुक्र की नीचता आपको आप में कोई गलतफहमी विवाद कर सकती है। मंगल वैसे तो लग्नेश होकर पंचम में गए हैं तो आपका अपने संतान से प्रेम बढ़ेगा, लेकिन जो महिलाएँ गर्भवती हैं वो अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। अचानक ही कोई किसी प्रकार की नेगेटिविटी, मिसकैरेज वगैरह होने की संभावना बन सकती है, पर मिसकैरेज उसी स्थिति में होगा जब आपकी कुंडली में भी मिसकैरेज होने का योग हो या आपकी कुंडली में मंगल की दशा या प्रत्यंतर चल रहा हो, लेकिन तब भी अपनी हेल्थ को लेकर गर्भवती महिलाएँ सावधानी रखें। प्रेम संबंधों में किसी प्रकार का तनाव आने की संभावना है क्योंकि इस मंगल पर केतु की दृष्टि पड़ रही है तो प्रेम संबंधों में किसी प्रकार का तनाव आ सकता है। साथ ही मंगल का संबंध जो है अष्टम भाव से बन रहा है, एक दो तीन चार, तो आप अपने वाहन को सावधानी चलाएँ, किसी प्रकार की वाहन दुर्घटना वगैरह हो सकती है। इस माह अक्टूबर माह में आपका लग्नेश मंगल जो है वक्री चलेगा, इसलिए अपने हेल्थ को हेल्थ का ध्यान रखें क्योंकि जब लग्नेश वक्री चलता है तो किसी प्रकार के पुराने रोग फिर से आते हैं। आपको कोई हृदय रोग, हार्ट प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, पेट से जुड़ी प्रॉब्लम, शरीर में पित्त की वृद्धि होना, फोड़े फुंसी वगैरह निकलना या गैस वगैरह बनना, क्योंकि पंचम भाव पर केतु मंगल विद्यमान है और केतु की दृष्टि है और शनि की दृष्टि है, यानी तीन पापी ग्रहों की पंचम भाव में प्रभाव है। मंगल भी बैठे हैं, केतु की भी दृष्टि है, एक दो तीन चार पाँच, और शनि महाराज की भी दृष्टि है, एक दो तीन। तो जिनको पेट से जुड़ी समस्याएँ हैं वो वृश्चिक राशि के जातक बहुत सावधानी रखें, पेट को लेकर बहुत सावधानी रखें, फ्रिज में रखा खाना ना खाएं, एसिडिटी से बचें और ज़्यादा तली हुई चीज़ें मत खाएं क्योंकि आपको पेट से जुड़ी पुरानी बीमारी बार बार उभर के आ सकती है। और अपनी आंखों से जुड़ी बीमारी का भी ध्यान रखें क्योंकि एक भाव पे गुरु बैठे हैं और एक भाव पे सूर्य व बुध बैठे हैं। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए शुभ तिथियां कौन सी हैं जब चंद्रमा उनका वृश्चिक का, मकर का, मेष का, वृषभ का, सिंह का या कन्या का होगा तो चंद्रमा पॉजिटिव होगा और इस समय आप कोई काम करने का विचार करते हैं तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। वो शुभ तिथियां नोट कीजिए, तीन व चार अक्टूबर, पाँच व छः अक्टूबर, सात व तेरह अक्टूबर, चौदह व पंद्रह अक्टूबर, सोलह व उन्नीस अक्टूबर, बीस व तेईस अक्टूबर, चौबीस व पच्चीस अक्टूबर व इकतीस अक्टूबर शुभ तिथियां हैं। अगर आपको कोई काम विचार करना है, कहीं जॉब ज्वाइन करनी है, किसी नए काम की शुरुआत करनी है, किसी से मुलाकात करनी है तो इन तिथियों का ध्यान रखें। अब मैं आपको शुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां या बारहवां होगा, यानी चंद्रमा जब कुंभ का, मिथुन का या तुला का होता है तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए नेगेटिव होता है। वह शुभ तिथियां नोट कीजिए, आठ व नौ अक्टूबर, दस व सत्रह अक्टूबर, अठारह व छब्बीस अक्टूबर व सत्ताईस अक्टूबर। तो दर्शकों, ये था वृश्चिक राशि का अक्टूबर 2020 का राशिफल। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। वृश्चिक राशि के लिए काम करने का बहुत बेहतरीन समय है। देवगुरु बृहस्पति उसी भाव में विद्यमान है जहाँ का वो शुभ फल देते हैं और उनकी दृष्टि दशम भाव पर भी है। और शनि महाराज तीसरे भाव पर बैठ के अगर आपको जॉब की तलाश थी तो आपकी जॉब की तलाश भी पूरी हो सकती है।
इस माह अगर आप जॉब बदलना चाहते हैं तो 16 अक्टूबर तक जॉब बदल सकते हैं, लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी अगर आपको नेगेटिविटी मिल रही है और आपको गोचर का पूरा फल नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपकी कुंडली में किसी प्रकार की कोई बाधा है और आप अपनी कुंडली किसी जोशी को दिखाएं जिससे आपको पूरे रिजल्ट मिले। दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहता है। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।